भिलनी महा तपस्विनी शबरी जाको नाम मतंग मुनी कहकर गए तो है मिलेंगे राम सोने की चडिया माभारती और सत्य सनातन धर्म के सबसे आदर्श पुरुष मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जो वर्षों की तपस्या के बाद रिशिमुनियों को भी नहीं मिलते मगर एक भिलनी शबरी के घर स्वैम चल के आके न सिर्फ दर्शन देते हैं बलकि उस भेलनी के जूठे बेर भी खाते हैं और बाबा तुलसी ने क्या खोब कहा है कि प्रबल प्रीम के पाले पढ़कर प्रभुका नियम बदलते देखा अपना मान भाले टल जाए भक्त का मान न टलते देखा भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान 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 भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान एक थी शबरी भगतन न्योच्छावर करके तन मन मतंग मुनी के संग में करती थी प्रभु का कीर्तन बागों से चुन चुन लाती प्रभु को फूल चड़ाती गंगा के पावन जल से रोज असनान कराती चरण धोके श्री राम का करती चरण अमृत का पान भाव के भूके हैं भगवान भाव के भूके हैं भगवान भाव के भूके हैं भगवान धैर ये एक ऐसा प्रसाद है जो इनसान को महान बना देता है मतंग मुनी मा शबरी से कह गए कि शबरी तेरे दर्वाजे राम जरूर आएंगे और शबरी ने दस हजार साल तक प्रतिक्षा किया शबरी को देखने वाले न सिर्फ उसे पागल कहते थे बलकि कहते थे ये कोम दिखात को दीमा नारी ते उत जाती है मूद भरी छिन भीतर बाहर होत छिन सुखसो नहीं बैठत एक खरी यही के तनमे कचुपीर भई ये वियोगिन मान समाही जरी अब जान पड़ी रगुनाथ के प्रेम की मूरती रूप ये है मतंग शबरी को बताए बहु भांती समझाए सबर कर कुछ दिन शबरी मिलन के दिन अब आए सबर कर कुछ दिन शबरी मिलने के दिन अब आए राम जी तुम से मिलेंगे मेरी कुटियां में आकर शबरी को धैरे बंधा कर समाधी लिये गुरुवर राम नाम में लिन हो गई गुरु से पाकर ग्यान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव की भूखे हैं भगवान मा शबरी के गुरु महा मुनी मतंग जब अपने नश्वर शरीर का प्याग कर रहे थे तब मा शबरी ने उनसे पूछा हे गुरुवर मुझे मेरे राम कहां मिलेंगे इस पर महा मुनी मतंग ने शबरी को जवाब दिया कि शबरी हरे दुनिया राम को डूणती है मगर तू तो ऐसी खुश नसीब है मा शबरी हर रोज राहों पर फूल विछाती थी चुन चुन कर मीठे बेर चक चक कर इकठा करती थी ठाकि मेरे प्रभुष राम जब आएंगे तो बड़े प्यार से इसका भोग लगाएंगे राहों पर फूल भी बड़ी सावधानी से शबरी मा विछाती थी शबरी मा सोचती थी कि मेरे गुर्वर कहके गए हैं कि मेरे घर मेरे राम ज़रूर आएंगे शबरी मा राहों पर दूर दूर तक फूल विछाती कि प्रभुष राम के पैर में कहीं कोई काटा न चुप जाए राह पे फूल विछाती वो मीठे बेर को लाती मेरे प्रभु राम आएंगे नैनों में सपने सजाती राम से प्रीत लगा के वो निश दिन राम पुकारे उमरिया बीती जाए रे के अखियां पंत निहारे जर जर हो गई काया फिर भी बसे राम में प्राण भाव के भूखे हैं भगवान बाव के भूखे हैं भगवान बाव के भूखे हैं भगवान समय समय के साथ बीतता गया माशबरी अब बुढ़ी हो गई माशबरी की उम्र जैसे जैसे बढ़ती गई प्रभूश्री राम के प्रती उसका प्यार और भी ज्यादा गहरा होता गया माशबरी जो इस जन्म में तो भीलनी हुई थी मगर अपने पूर्व जन्म में वो एक बहुत बड़े राजा की रानी थी प्रियाग राज जहां पर कुम्भ का मेला लगता है एक बार वो अपने राजा के साथ उसी कुम्भ के मेले को देखने पहुँची अपने पूर्व जन्द में भी मा शबरी को प्रभु श्री राम से उतना ही जादा प्यार था उस वक्त रानी ने अपने पती से ये इक्षा जताई कि मैं बाहर जाकर संत महात्माओं के साथ भजन कीरतन करूंगी जिस पर उसके राजा पती ने ये कहकर मना कर दिया कि एक महारानी को इस तरह के छोटी लोगों के साथ बैठना शोगा नहीं देता ये बात महारानी के हरदय में चुप गई महारानी ने गंगा के पानी में जाकर अपने प्राण त्याग दिये और इश्वर से कहा हे मेरे प्रभू हे मेरे राम इस जन्म में तो आपने मुझे बहुत खुबसूरत बनाया है अगले जन्म में चाहे मुझे कुरूप बना देना इस जन्म में आपने मुझे उच्छी कुल में जन्म दिया है अगले जन्ड में चाहे तुम मुझे भीलनी बना देना मगर हे प्रभू मेरा अगला जन्ड जब भी हो मुझे ये सौधाग ज़रूर देना कि मैं तुम्हारे नाम को चपू मैं तुम्हारा नाम लू मुझ पर कोई पंधन नहो वो राजकुमारी अगले जन्द में माशबरी बनी वही माशबरी जो कुटिया में प्रभु श्री राम की राह देख रही थी वो सुन्दर आसन लगाके स्वक्ष कुटिया को सजाके राह आचल से बुहारे प्रभु का ध्यान लगाके और ना अब तड़ पाओ राम मेरे आभी जाओ दरस बिन शबरी व्याकुल राम मेरे दरस दिखाओ दरस की आस लगी मेरे प्रभु जी पून करो अर्मान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव की भूखे हैं भगवान अजगर करे न चाकरी पंची करे न काम दास मलू का कह गए सब के दाता राम और हम सब के परम पूज्य बाबा तुलसी दास ने राम सरित मानस में भी कहा है राम से बड़ा राम का नाम और यही काम माता शबरी दिन रात कर रही थी बस वो एक ही बात बार बार बोले जा रही थी कि मेरे राम आएंगे मेरे राम आएंगे वो हर वक्त हे राम हे राम बोलती रहती थी प्रभूश्री राम जब अपने भाई लखन के साथ माता सीता की खोज में वन में तर तर पटक रहे थे उनके कानों में ये आवाज खुंजी उन्होंने अपने भाई लखन से कहा प्रियनुज ध्यान से सुनो मेरी एक माता है जो वर्षों से मेरी प्रतिक्षा कर रही है मैं भी अपने माता को देखने के लिए बहुत व्याकुल हो रहा हूँ चलो अनुज माता शबरी की कुटिया में चलते हैं प्रभूश्री राम माता शबरी की कुटिया में आते है माता शबरी की नजर जब प्रभू श्री राम के उपर पड़ती है तो माता की आँखों से खुशियों के आँसु धारा प्रवा बहने लगते है माता शबरी रो रो के कहने लगती है मेरे राम आप आगए मेरे राहा मा पा गए आसु भरी आँखों से मा शबरी प्रभुश्री राम और वीर लखन को देखे जा रही थी दोनों हाथों को जोड़ कर दोड़े दोड़े मा शबरी ने प्रभुश्री राम के पैर पकड़ लिये और कहने लगी मेरे राम मैं तो दो जन्मों से आपकी प्रतिक्षा कर रहे थी लोग मुझे पागल बुला रहे थे मेरे गुरु देव ने मुझे कहा था किशबरी राम लक्षमन के साथ एक दिल तेरी कुटिया में सरूर आएंगे सरूर आएंगे राम संग लखन को आते देखी प्रभु को मुसकाते प्रभु के पास में आई कुटिया से दोड लगाते राम से मिलन हुआ जब तो शबरी सुध बुध खो गई प्रभु के पाम पकड के भाव में विहवल हो गई प्रभु के पाम पकड के भाव में विहवल हो गई खुशी के आंसूं से पग धोए भक्त न शबरी समान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान मित्रों मैं रविराज आप सबको आज एक बात बताना चाहूंगा वो बात जो मुझे मेरे गुरुदेव फरीद हसन खान साहब ने बताई है और वो बात ये है कि इश्वर को हमारी जरूवत नहीं है हमें इश्वर की जरूवत है इश्वर हमारे बिना भी पूर्ण है मगर हम इश्वर के बिना हमेशा ही अपूर्ण है हम पैदा तो इनसान के रूप में होते है मगर अंत में हमें उसी परमात्मा के पास जाना होता है इसलिए हमें जीवन में हर वो कार्य करना चाहिए जो इश्वर को पसंद हो और इश्वर को सिर्फ यही पसंद है कि हम नेक दिल बनें दयालू बनें और सदैव ही अच्छाई के मार्क पर चलें चाहे कितनी भी कठिनाई क्यों नहों और हमेशा अपने परमात्मा को याद करते रहें चाहे इश्वर के रूप में चाहे अल्लाह के रूप में गुरुनानक देवजी के रूप में चाहे इसा मसी के रूप में जो भी इंसान इश्वर को याद रखता है वो कभी जीवन में किसी का बुरा नहीं कर सकता बुरा करना तो दूर की बात है वो किसी का बुरा सोच भी नहीं सकता है उसका मन हमेशा साफ और शान्त रहता है मन हो गर निर्मल संजय प्रभु जी तोड़े आते प्रसाद की बात करें क्या वो जूठे बेर भी खाते तशाद की बात करे क्या वो जूठे बेर भी खाते बात है सची लेकिन हम सब इससे हैं अंजान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान इस कता के लेखक पंडित संजे तिवारी जी, साउंड इंजीनियर, श्री कैलास डिन्रियाल जी, मैक्स स्टूडियो दिल्ली, संगितकार लवली शर्मा, मैं आपका अपना रविराज, और भी मिल्सिक परिवार की तरब से, आप सभी को कोटी कोटी प्रणाम करता हूं, किसी भी तुरुटी क हम श्रमा प्राव की हैं